विशेश रूप से काशी विश्वनात मंदिर और इस मामले पर बात करें सत्कुरू तो अयोध्या के मामले में मेरे खयाल से लोग हमसे पूछते रहे हैं सुबूत कहा हैं, हमें सुबूत दिखाओ, और भी बहुत कुछ इस मामले में मेरे खयाल से काफी लोग जो काशी गए हैं जब आप गेट नमबर चार पर जाते हैं तो पहली नज़र आपकी ग्यानवापी मस्जद पर पड़ती है पहले तो ये एक विरोधा भास है एक संस्कृत नाम ग्यान का कुवा एक मस्जद के लिए थोड़ा जीब है पस्चिमी दिवारे, खंडर, सब 16 सदी के एक भव्यमंदर की अफशेश हैं जो वहाँ बना था और उसके बावजूद जैसा कि आपने कहा कि हमने शांती का रस्ता चुना इस मामले में अयोध्या के विपरीत 200-200 सालों से केस चल रहे हैं शायद हमें अदालत में बहस करना पसंद है वहाँ भी हम भारतियों की बहस करने की आदत नहीं जाती और अब हमने उन्हें जवाब दिया है जो पूछते रहते हैं सुबूत कहा है अब हमने उनके साबने भारतिय पुरातत पर सर्वेक्षन के 800 पन ने पटक दिये है जो करीब पिछले महीने आया है जिसमें हर छोटी चीज का ब्यौरा है तो मंदिर का विरोध करने वालों के लिए कितना सुबूत काफी है कि वो सच में कहें कि हम सहमत है क्या औरंग जेब को अपनी कबर से निकल कर बोलना होगा हाँ मैंने उसे तोड़ा था क्या सिर्थ तभी वो इस बात को मानेगे देखिए ज्यादा तर मंदिर जो तोड़े गए उनके पास हमेशा से एक इतिहासकार होता था क्योंकि अपने मन में वो ऐसे लोगों के रूप में याद रखे जाना चाहते थे जिन्होंने इस मंदिर को तोड़ा और मूर्तियों को तोड़ा या नश्ट किया और उस धर्म को स्थापित किया जो उनके हिसाब से सरवोच्च था तो वो याद रखे जाना चाहते थे उन लोगों के रूप में जिन्होंने इस मंदिर को तोड़ा था इसलिए सबूत का आज कोई मतलब नहीं है क्योंकि उन्होंने खुद बहुत गर्व से लिखा है कि मैंने ये मंदिर तोड़ा और उदाहरण के लिए मतुरा में लिखने वाला आदमी कहता है ये सबसे भव्य इमारत है जो मैंने अपने जीवन में देखी है इतनी विशाल इतनी शानदार रचना ये किसी मनुश्य का काम नहीं हो सकता इसमें ईश्वर का हाथ है लेकिन फिर भी उन्होंने नश्ट कर दिया और ये सब उन्होंने खुद लिखा है आप ये नहीं कह सकते कि उन्होंने जोट लिखा है ऐसा इसलिए है क्योंकि जिन लोगोंने हमारी पाठ्थे पुस्तकें लिखी है उन्होंने हमारा दिमाग इतना बिगाड़ दिया है कि हमारे पास ये कहने की हिम्मत नहीं है कि ये सही नहीं है और दुर्भाग्य से हमारी कानूनी व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, शिक्षा व्यवस्था इस देश के तीन बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू, शुरुआती पचास साथ साल तक उन लोगों के कबजे में थे और इसी कारण हमारे अपने मन कहीं न कहीं ऐसे हैं, मैंने अपने मन को पूरी तरह पलटने में थोड़ा समय लिया है, वरना स्कूल, कॉलेज के समय मेरा मन, हालांकि मैं शायद ही वहां जाता था, फिर भी उसका मुझ पर असर था, क्योंकि कहीं न कहीं ऐसी भावना है जैसा कि मैंने कहा, एक आकांक्षा है, हमलावरों की तरह होने की, एक शर्मिंदगी की भावना भी है, पीडित होने की वजह से, इसलिए हम उससे नहीं पहचाने जाना चाहते, अगर संभव हो, तो हम अपनी तवचा का रंग बदलना चाहेंगे, मैं नहीं, लेकिन कई सारे जहां लोग अपनी तवचा का रंग बदल रहे हैं, बेशक आपकी तवचा का रंग बदलने वाले कॉस्मेटिक्स हैं, क्योंकि कहीं न कहीं हमलावर प्रेरणा दायक बन गए हैं, जो हर तरह के लोगों के लिए एक भयानक चीज़ है, लेकिन ऐसा हुआ है, खुशकिसमती नियायपालिका भी सक्रिय हो गई है, तो चलिए इन चीज़ों को भूल जाते हैं, अगर हम सिर्फ आज के सम्विधान से चलें, जिसमें खुद कुछ पहलू हैं, क्योंकि कभी कोई पर्फेक्ट किताब नहीं लिख सकता किसी चीज़ के बारे में, ये ठीक है, आप एक ले पर्फेक्ट किताब नहीं लिख सकता, हर किताब जो आप लिखते हैं, उसमें ये दुविधा होती है, अगर आप उसे हजार बार पढ़ें, तब भी आपको लगेगा कि ये हटाना चाहिए, वो डालना चाहिए, उसे हटाना चाहिए, इसे लाना चाहिए, ये अंतहीन तरी करने भी ये दावा नहीं किया, कि ये एक पर्फेक्ट सम्विधान है, बहुत अच्छे से काम हुआ है, लेकिन ये पर्फेक्ट किताब नहीं है, तो ये कहना चाहिए, कि कुछ समस्याएं हैं, लेकिन अगर आप मौझूदा सम्विधान के अनुसार चलें, तो ये बहुत स है, एक अंधा भी देख सकता है कि ग्यान वापी क्या है, ब्रेल से, आप देख सकते हैं कि ये हिंदू प्रतीक है, उसे देखने के लिए किसी को आँखों की भी जरूरत नहीं है, लेकिन हमारे काबिल जजों को ये देखने के लिए 60-70 साल की कानूनी प्रक्रिया लगती है उमीद है कि हम यहां अदालत की अवमानना नहीं कर रहे हैं, ये एक गंभीर अपराद है नहीं अदालत की अवमान ना तब होगी अगर मैं वर्तमान नियाद हीशों के बारे में कुछ कहूं। मैं प्राचीन काल के बारे में बात कर रहा हूँ। तो काफी देरी और काफी टाल मटोल हो चुकी है। मेरे ख्याल से कई माइनों में कोई भी प्रक्रिया, शिक्षा, नियाए पालिका, जो भी प्रक्रिया किसी जगह पर होती है, उस पर किसी ना किसी रूप में सत्ताधारी वर्ग का, अगर पूरा नियंत्रन नहीं, तो प्रभाव जरूर होता है। तो जब शासक वर्ग पूरी तरह से उस रास्ते पर था, तो मेरे ख्याल से हर किसी ने समवैधानिक प्रक्रिया में चूक ढूंड ली, ताकि सत्ताधारी वर्ग को खुश किया जा सके। तो एक ऐसा समय आ गया है जहां देश में जागरूकता का उभार है, और मुझे नहीं लगता कि न्याईक अधिकारी इस बढ़ती जागरूकता से बच सकते हैं, और वे किसी भी चीज का फैसला ऐसे तरीके से नहीं कर सकते, जो सभ्यता के लिए नकारात्मक हो और सम्विध सम्विधान से परे, तो ऐसा कुछ भी नहीं मांग रहे हैं, जो सम्विधान के भीतर है वह होना ही चाहिए, कोई भी नहीं नहीं कह सकता, क्योंकि यह एक अधिकार है, मैं यह इसलिए कह रहा हूं क्योंकि किसी ने उनीस सो एक्यानवे में एक कानून पारित करने का साहस कि जिसमें कहा गया था, कि भारत के नागरिक उन कुछ पहलूं के बारे में अधालत नहीं जा सकते जो उनके लिए महत्वपूर्ण हैं, दुनिया में कहीं भी कोई भी लोकतांत्रिक देश कभी यह नहीं कह सकता, कि एक नागरिक कानून का सहारा नहीं ले सकता, ऐसा कोई दे देश नहीं है, बेशक हम भी ऐसा देश नहीं होना चाहते, लेकिन ऐसा कानून पारित किया गया, और अब भी हम उसे हटाने में हिचक रहे हैं, और मैं नहीं जानता कि यह सुप्रीम कोट की नजरों से कैसे बच गया, ऐसा कैसे हो सकता है, आप कैसे कह सकते हैं, कि इस अगर उन चीजों के लिए कानून का साहरा नहीं ले सकते जो उनके लिए माइने रखती है